एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर और इस वीडियो में हम बड़े ही संवेदनशील टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हाँ, बात कर रहे हैं हम Criminal Law की। यार हम स्पेसिफिकेशन बहुत ही सोच समझ के चूज करते हैं और वो स्पेसिफिकेशन ही हमें आगे जाके फ्यूचर बिल्ड करने में सहायता प्रदान करती है। सो, हमने एक वीडियो में बात करी थी कॉर्पोरेट फील्ड पे, अभी आज हम क्रिमिनल लॉज पे बात करेंगे, क्योंकि अगर आप मास्टर्स कर रहे हैं और स्पेशलाइजेशंस तलाश कर रहे हैं कि क्या बेटर होगा आपके लिए, तो ये जानना भी ज़रूरी है कि पर्टिकुलर वो फील्ड जो है वो किससे रिलेटेड है, क्या होना चाहिए, कौन सा इंस्टीट्यूशन है, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो आखिर तक आपको देखना है और दोस्तों मैं भी शेयर कर देना है ताकि उनको भी ये जानकारी मिल जाए। बाकी भाई पहली बार चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है ताकि लॉ से रिलेटेड हर एक जानकारी, चाहे कॉलेज की हो, कोर्स की हो या करियर से जुड़ी, आपको यही इसी चैनल पर मिल जाए। और अगर आप अपनी प्रोफाइल पर बेस्ट क्या है जानना चाहते हैं तो नीचे Profile Analysis Form मिल जाएगा जिसको फिल करके आप जानकारी ले सकते हैं। चलिए, Criminal Law जैसे नाम से ही समझ में आ जा रहा है कि भाई हमें कहाँ बात करनी है, यहाँ पे बात जो करनी है वो क्राइम से रिलेटेड बात करनी है। ऑब्वियसली बात है, वे सभी के सभी क्राइम्स, उनसे रिलेटेड जो भी लॉज हैं और क्या कैसे उसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, इन सारी चीज़ों के ओवरव्यू को ही हम यहाँ इस Criminal Law में देखते हैं, है कि नहीं? तो वही चीज़ यहाँ पे आपकी होने वाली है। Criminal Law क्या है? Criminal Law क्या है? Body of law that deals with the crimes and their consequences. जो भी क्राइम्स हैं उनके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होने वाले हैं, उन सारी चीजों से डील करना किसका काम है? क्रिमिनल लॉज का काम है। और ये कॉन्स्टिट्यूट करते हैं क्राइम को, उनके आउटलाइन, प्रोसीजर की आउटलाइन को, प्रोसिक्यूटिंग सारे क्रिमिनल्स के एलिगेशंस को, और भैया सारी पेनाल्टी उन पे किस प्रकार से अगर वो गिल्टी पाए जाते हैं तो पेनाल्टीज क्या कैसी होनी चाहिए, इन सभी चीजों को यहाँ Criminal Law में डिस्कस किया जाता है। ऑब्वियसली बात है। अब यहाँ पे मेन जो काम है, यहाँ पे मेन ऑब्जेक्टिव Criminal Law का वो क्या है? पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करना, साथ ही साथ सेफ्टी को और क्रिमिनल बिहेवियर को डिटर करना, साथ ही साथ क्या करना भैया, हाँ रिहेबिलिटेशन भी तो इंपॉर्टेंट है। सो रिहेबिलिटेट करना किसको, ऑफेंडर्स को, और उनको क्या करना, रिट्रीब्यूशन और पनिशमेंट प्रदान करना। ये सारा काम कहाँ आता है, ये पूरा का पूरा बेड़ा कौन उठाता है? क्रिमिनल लॉयर या क्रिमिनल लॉज, ऑब्वियसली बात है। सो, यहाँ आपको इसी लॉ से रिलेटेड स्पेशलाइजेशन में क्या करना है, मास्टर्स करनी है और अपने करियर को बूम अगर करना है तो ये कितना अच्छा आपके लिए हो सकता है, ये सारी चीजें। Criminal Law के अगर हम कॉन्सेप्ट्स की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जो है वो यही है जो आपको दिख रहा होगा, actus reus and mens rea.
अब वैसे भी ये ग्रीक वर्ड है, लैटिन वर्ड है, जिसका मतलब है गिल्टी एक्ट गिल्टी माइंड, है ना। बढ़िया है, अच्छी चीज़ है। कैटेगरीज ऑफ क्राइम यहाँ हमें देखनी पड़ेगी, एलिमेंट्स ऑफ क्राइम, यही इन सारी चीज़ों के बेसिस पे ही एक व्यक्ति क्रिमिनल है या नहीं है, उसने क्राइम किया हुआ है नहीं किया हुआ है, गिल्टी है कि नहीं है, ये सारी चीज़ें यहाँ देखी जाती हैं। Defence to criminal charges, criminal procedure क्या है और बर्डन ऑफ प्रूफ, इन सब के बाद ही सारी की सारी प्रोसेस आगे होती है, वो गिल्टी है कि नहीं है, क्या है, सारी चीजें, है ना। सो इंपॉर्टेंट आपके ये ही कॉन्सेप्ट्स हैं जिन पे आपको फोकस करना है, इन पे ही आपको पकड़ बनानी है। अब ऐसे बहुत सारे आपको लॉयर्स देखने को मिलेंगे, अभी हम डिस्कस भी करेंगे उनके बारे में, जो जाने माने हैं, केवल इंडिया नहीं दूर दूर की देशों और विदेशों में भी उनका नाम चलता है या चलता था, ऑब्वियस सी बात है। चलिए देखते हैं आगे हम बात करें हमारे पास कौन-कौन सी टॉप फर्म्स हैं जो Criminal Law में शुमार है। जैसे हम बात कर लें ए जेड वी एंड पार्टनर्स, अपने आप में नाम है, Bharucha and partners, Khaitan and company है ही, कोचर एंड कंपनी और शार्दुल अमरचंद मंगलदास, ये भी आपके नाम है। वैसे टॉपेस्ट हम यहाँ पे ऊपर नीचे ऑब्वियस सी बात है हो सकते हैं, लेकिन हाँ नाम वही है शुमार, और भी है लेकिन हम टॉप ही ले रहे थे यहाँ पे पांच, तो बढ़िया है आपके लिए ये फर्म्स है जिनको आप टारगेट कर सकते हैं इंटर्नशिप के लिए या फिर प्रैक्टिस करने के लिए, जो कि आपके करियर में एक अच्छा बूम ला सकता है। चलिए ये जो कॉलेजेस हैं इनकी बात कर ले, कहाँ से हम अपने Criminal Law में मास्टर्स या स्पेशलाइजेशन कंडक्ट कर सकते हैं, तो सारे के सारे टॉप एनएलयूज तो है ही आपके पास, है ना, टॉप एनएलयूज। अब टॉप एनएलयूज में देखो भैया बेंगलुरु की बात कर ले, नंबर्स ऊपर नीचे हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ये नंबर वन पे ही आता है और आपको पता है थ्री पे लिखने से उसका नंबर कम नहीं होगा। इसके बाद सारे एनएलयूज आपको मिल जाएंगे, ठीक है। वैसे तो ये एनएलयू बहुत सारे हैं, भोपाल का भी है, ठीक है, छोड़ो। वैसे हम दिल्ली की बात करेंगे जो सेकंड नंबर पे आता है, इसके अलावा नालसार यूनिवर्सिटी नंबर थ्री, ठीक है। सो ये आपके पास तो एनएलयूज है वेस्ट बंगाल का चौथे नंबर पे, ठीक है। इसके अलावा कुछ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन जैसे सिम्बियोसिस और एफकाई, ये भी अच्छे खासे ऑप्शंस आपको प्रोवाइड कराते हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं आप सभी के पास, वो बिल्कुल टेंशन नहीं है क्योंकि सारे एनएलयूज तो करा ही रहे हैं स्पेशलाइजेशन यहाँ पे। इसके अलावा प्राइवेट इंस्टीट्यूशन तो ऑप्शन बहुत है। अपने लिए बेस्ट क्या है ये आप जानना चाहते हैं तो नीचे Profile Analysis Form को फिल करना नहीं भूलना है। चलिए इंस्टीट्यूशंस के बाद हम कुछ फेवरेट या इंपॉर्टेंट या बात कर लें जाने माने चेहरों की बात कर लें जो टॉप लॉयर्स रहे हैं इस फील्ड में। जी हाँ, पीछे आप देख ही पा रहे होंगे ये नाम, ये नाम उस हर व्यक्ति को पता होगा जो इस फील्ड से बिलोंग करता है। ये केवल फील्ड वाले नहीं, नॉन फील्ड वाले व्यक्ति भी इन नाम को बहुत अच्छे से पूजे जाते हैं। भाई ये व्यक्ति आप जानते ही हैं, राम जेठमलानी साहब अब नहीं रहे, लेकिन इनने अपना पूरा जीवन जो है समर्पित कर दिया किसके लिए? लीगल फील्ड के लिए। ऑब्वियसली बात है, इनको इतना एक्सपीरियंस था कि लोगों की एज नहीं होती जितनी कई बार, है ना। सत्रह साल में ही कम में इन्होंने लॉ प्रोफेशन स्टार्ट कर लिया था और 70-80 सालों का इनको कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस था इस फील्ड में। इसके अलावा हरीश साल्वे साहब हैं, इनको भी कौन नहीं जानता, और भाई के टी एस तुलसी साहब, ये सब फेमस चेहरे हैं जो किसके हैं आपके Criminal Lawyers के। इसके अलावा अगर हम बात कर ले कुछ और नाम तो भाई कपिल सिब्बल साहब, अभी आप देख रहे होंगे आरजी कर वाला केस जो चल रहा है, यहाँ पे जो ये आ, मतलब कोलकाता स्टेट को वो कर रहे हैं, कपिल सिब्बल साहब ही है, गोपाल सुब्रमण्यम साहब हैं, फली एस नरमन, आ, नरीमन साहब हैं। तो ये सारे बड़े नाम हैं, फेमस नाम हैं जो Criminal Lawyers के नाम पे जाने जाते हैं। आप भी अपना नाम यहाँ शुमार कर सकते हैं। बस सच्चाई यही है कि आपको प्रैक्टिस, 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 नॉलेज और इन सारी चीज़ों का एक्सपीरियंस लगेगा और अपनी फील्ड में माहिर होना पड़ेगा, तो अपना नाम भी आप यहाँ दर्ज करा सकते हैं इस फील्ड में, यहाँ नहीं टॉप लॉयर्स की फील्ड में। तो चलिए, ये तो पूरी बात हो गई किसकी, क्रिमिनल लॉज की। अगर फिर भी कुछ छूट गया है तो ज़रूर कमेंट करें ताकि हम उसको भी आगे चल के आपको बता सकें। फिलहाल इस वीडियो पे इतना ही। वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों में शेयर कर देना है और चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। और अपने लिए बेस्ट क्या है जानना है तो Profile Analysis Form आपको मैंने बता ही दिया है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.